कि आपने काफ़ी बेहतर संग्रहालय बनाया गया है, जिसमें जहाँ इतिहास से संबंधित विभिन्न चीज़ें देखने को मिलेंगी, वहीं महाभारत कालीन कई ऐसी चीज़ें हैं जो युवाओं को काफ़ी ऐतिहासिक तथ्यों से अवगत करा सकती है। किस तरीके से ये संग्रहालय तैयार किया गया?
देखिए, Chaudhary Charan Singh विश्वविद्यालय मेरठ के इतिहास विभाग को ये सौभाग्य प्राप्त है कि हमारे पास लगभग एक हज़ार साल से ज़्यादा पुराने मंदिर के सिरदल के भाग रखे हैं, जिन पर देव मूर्तियाँ हैं, जिन पर रामायण का चित्रण है, जिसमें वानर सेना का चित्रण है, जिसमें हनुमान जी का वो जो सुसेन वैद्य ने जड़ी बूटी लाने के लिए उन्हें भेजा था, तो उस बूटी को हिमालय की तरफ से वो लेकर के आते हुए तो ऐसा उनका उड़ते हुए हनुमान का गदा के साथ ये भी उस पर उकेरा गया पत्थर पर। तो राम रावण युद्ध का है, वानर सेना का है, चूँकि हनुमान जी यूथपति थे वानर सेना के, उनका चित्रण है पत्थर में, और सप्त मातृकाओं का है, नृत्य गणेश का है। हमारे पास इतनी चीज़ें ये पुरानी हैं। ये मेरठ के सूरजकुंड में कभी सन साठ के दशक में महिलाओं के स्नान के लिए, चूँकि रोज़ ही लगभग लोग स्नान के लिए आते थे और पर्वों पर त्योहारों पर तो बहुत आते थे, और रामलीला का मंचन जो है केवट वाला जो एपिसोड है वो तो वहीं हुआ करता था, तो उसका बड़ा धार्मिक महत्व था, तो बहुत लोग स्नान के लिए सूरजकुंड में आते थे और ये मानते थे कि चर्म रोग ठीक हो जाएंगे। लिहाजा एक कुष्ठ रोग से ग्रस्त हो गए थे जो लावड़ के जवाहरमल लाला जी, तो वो घर बार छोड़ आए थे। उस समय कोढ़ हो जाने पर लोग छोड़ देते थे, राजरोग बोलते थे, कोढ़ बोलने में भी डरते थे, राजरोग बोलते थे। तो किसी साधु ने बताया कि भाई सूरज कुंड पे आप अगर स्नान कर लें, मिट्टी से लगाएं लेप, तो आपका ये ठीक हो जाएगा। कहते हैं वो ठीक भी हो गया, क्योंकि मानते हैं सूर्य की उपासना कर्ण ने भी की है यहाँ, और पुरुरवा उर्वशी संवाद भी यहाँ हुआ है, ऐसी मान्यता है इस इलाके में। <clears throat> लिहाजा 1714 ईस्वी में जब वो लाला जी ठीक हो गए, तो वो भी आज से 308 साल हो गया, उन्होंने इसकी सीढ़ियाँ पक्की कराई। और सूरज कुंड पे अब सब 1960 वाले दशक में नगर पालिका ने महिलाओं के लिए, चूँकि कपड़े बदलने के लिए स्थान कम था, थोड़ा आड़ चाहिए होती थी, तो उन्होंने जो है नगर पालिका की ओर से महिलाओं के लिए वो बनाया गया, छोटे बच्चे और महिलाएं को डूबे ना, एक दो केस ऐसा हो गया था। तो उन्होंने एक छोटा सा कुंड बनवाने की कोशिश की, तो जो कुंड के लिए वहाँ खुदाई जब की गई, पास ही में थोड़े से हिस्से की, उस खुदाई में पैनल निकल आए। वो क्या है, वो रेड सैंडस्टोन पर हज़ार बारह सौ साल पुराने मंदिर के वो अवशेष थे। ये उसकी सिरदल हैं, सिरदल के भाग हैं जिसमें चौखट या वो उस तरह का रहता है। वो हमारे पास ये पुरानी चीज़ ये है जिस न्यूक्लियस से हमारा म्यूजियम बना है। इसको हमारे, मेरे श्रद्धेय गुरु स्वर्गीय प्रोफेसर के के शर्मा साहब के समय में वहाँ से लाया गया सन अस्सी के बाद और इतिहास विभाग में वो प्रदर्शनार्थ रख दिया गया। वो हमारा एक तरह से म्यूजियम की शुरुआत है।